तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त गरीबों की पढ़ाई, और जो हमारा NCERT का एग्जाम्पल चल रहा था class11 का ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, तो हम लोग एग्जाम्पल नंबर 29 पे पहुंच गए हैं। ये लास्ट एग्जाम्पल है शायद, ठीक है। तो जी हाँ, ये हमारे बुक का लास्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। तो चलिए इसे अब हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसे सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये एग्जाम्पल नंबर 29, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या है, cos square x plus cos square x plus pi by three plus cos square x minus pi by three, ये दिया हुआ है, हमें प्रूफ करना है क्या थ्री बाई टू के बराबर, ठीक है। तो ये करने के लिए हमें एक फॉर्मूले की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। इजी बनाने के लिए हम इसे तोड़ सकते हैं। तो देखिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, cos two x, cos two x equal to two cos square x minus one, ठीक है। कॉस टू एक्स का एक फॉर्मूला ये भी होता है two cos square x minus one. इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, cos two x plus one by two, ये हो जाएगा हमारा cos two x plus one by two equal to cos square x. Solve करने के बाद हमारा ये फॉर्मूला आएगा, ठीक है। तो कॉस स्क्वायर एक्स आ गया, तो हम इसके बदले ये पुट कर सकते हैं, हम कॉस स्क्वायर एक्स के बदले cos two x plus one by two put कर सकते हैं ना हम, तो बस वही हम पुट कर देंगे इसमें, ठीक है। अब देखिएगा, अब देखिए ये भी कॉस स्क्वायर एक्स है, ठीक है। ये पूरा को एक्स मान लेंगे, इसको भी एक्स मान लेंगे, तो हम इसी के इसी के फॉर्म में इसे तोड़ देंगे तो और इजी हो जाएगा हमारा, डिनोमिनेटर टू आ जाएगा, ठीक है। उसका सॉल्व करने में ईजी होगी, ठीक है। तो चलिए एल एच एस ले लेते हैं सबसे पहले। L H S equal to cos square x plus cos square x plus pi by three, ठीक है, x plus pi by three plus cos square x minus pi by three, ठीक है, ये हो गया। अब इसे हम ये जो फॉर्मूला बनाए थे, मतलब कि ये जो फॉर्मूला है कॉस टू एक्स का, तो सॉल्व करने के बाद cos square x equal to cos two x plus one by two आता है। इस फॉर्म में हम इसे तोड़ेंगे अब, ठीक है। <coughs> तो हमारा क्या हो जाएगा, cos two x plus one by two यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर भी प्लस हो जाएगा कॉस टू, और एक्स क्या है हमारा, x plus pi by three. यहाँ पर तो एक्स के बदले ये हमें लिखना होगा ना, तो एक्स नहीं ना लिख सकते हैं, तो ये लिखें कॉस टू और ये x plus pi by three plus one हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर प्लस कॉस टू और ये नीचे टू लिखना भूल गया, ठीक है, two x minus pi by three, ठीक है, और यहाँ पर प्लस वन हो गया, ठीक है, बाई टू। देखिए नीचे लिखे हैं, ठीक है, यही प्लस वन बाई टू, ठीक है। अब देखिए हमारा डिनोमिनेटर सेम हो गया, टू हो गया। अब टू एलसीएम हम ले सकते हैं, टू एलसीएम ले लिए तो यहाँ पर क्या बच गया, टू एलसीएम ले लिए, ठीक है। और कुछ आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर एक, फिर यहाँ पर वन, फिर यहाँ वन, एक दो तीन, तीन बार एक आया तो हम यहाँ लिख सकते हैं थ्री, थ्री लिख दिए, ठीक है। अब plus cos two x, cos two x यहाँ पर हमारे पास बच गया, फिर यहाँ पर देखिए क्या हो गया, प्लस कॉस, ये टू इससे टू मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा two x plus two pi by three, और यहाँ पर plus cos two x minus two pi by three. देखिए टू अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, two x plus two pi by three, two x minus two pi by three हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर cos, cos A, cos A plus cos B का फॉर्मूला ये बन रहा है, cos A plus cos B का फॉर्मूला हम जानते हैं। तो देखिए cos A plus cos B का फॉर्मूला क्या होता है, two cos A plus B by two cos A minus B by two, ये होता है, ठीक है। अब इस फॉर्म में हम इसे तोड़ेंगे, ठीक है। तो थ्री यहाँ पर कॉस टू एक्स को इसी तरह छोड़ देते हैं, कॉस टू एक्स ये प्लस टू कॉस ए हमारा क्या हो गया, ये two x plus two pi by three plus two x minus two pi by three और ये होल इसका टू हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए हम इसका डिनोमिनेटर ये टू नहीं लिए, ठीक है। ये देखिए तो हाफ हम बाहर ले लेते हैं, ठीक है। हाफ हम बाहर ले लिए तो अंदर हमारे पास ये बच गया three plus cos two x plus, और उसके बाद इसे सॉल्व कर रहे हैं two cos two x plus two pi by three plus two x minus two pi by three हो गया। अब into cos A minus B लिखेंगे, ठीक है। तो ए हमारा वही हो जाएगा two x plus two pi by three minus two x, sine change होगा तो प्लस हो जाएगा two pi by three by two हो गया, ठीक है, बड़ा ब्रैकेट, ठीक है। अब इसे सॉल्व करते हैं तो हाफ हमने बाहर लिया था वो हाफ बाहर ही रहेगा, three plus cos two x हो गया हमारे यहाँ पर, कॉस टू एक्स हो गया, और यहाँ पर देखिए टू पाई बाई थ्री और ये minus two pi by three cut गया, यहाँ पर two x minus two x cut गया, ठीक है। तो हमारे पास क्या बचा यहाँ पर टू कॉस, ये two x plus two x कितना हो गया four x by two into cos two pi by three plus two pi by three क्या हो गया, एलसीएम सेम है तो two two four, four pi by three into two हो जाएगा, हो गया, ठीक है। फिर हाफ बाहर ही रहेगा अभी मेरा, ठीक है। Three plus cos two x, इसे भी काट दिए हम लोगों ने, तो क्या हो गया ये भी plus two cos two x into ये टू टू कट गया, तो cos two pi by three हो गया हमारे ये, cos two pi by three, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने लिख लिया, ठीक है। इसे अब हम पीछे उतार लेते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके आगे और लंबा सॉल्व होगा, तो इसको हम पीछे उतार लेते हैं एक बार, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने सॉल्व करने के बाद क्या किया, इसे दोबारा पीछे उतार लिया, आगे भी सॉल्व होगा, ठीक है। तो समझाने के लिए आपको यहाँ पर हमने पीछे उतार लिया, ठीक है। अब आगे इसे सॉल्व करते हैं, तो इक्वल टू ये हाफ ऐसे ही हो जाएगा, ठीक है। Three plus cos two x plus two cos two x, ठीक है, इंटू ये देखिए cos two pi by three को हम ऐसे लिख सकते हैं, cos pi minus pi by three. देखिए थ्री अगर आप एलसीएम लीजिएगा तो थ्री पाई माइनस पाई यानी कि टू पाई बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो pi minus pi by three हम लोगों ने लिख लिया, half three plus cos two x plus two cos two x, ठीक है। और ये देखिए तो यहाँ पाई है तो ये कॉस ही हमें रिटर्न करेगा, ठीक है, लेकिन ये सेकेंड क्वाड्रेंट में चल जाएगा आपको। तो हमें पता है कि पाई से माइनस करेंगे तो ये सेकेंड क्वाड्रेंट में चल जाएगा, ठीक है। तो सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन पॉजिटिव होता है, ठीक है। सेकेंड क्वाड्रेंट में देखिए साइन पॉजिटिव होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव, साइन में सेकेंड में साइन पॉजिटिव होता है, तो कॉस नेगेटिव हो जाएगा सेकेंड क्वाड्रेंट में। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, negative cos pi by three हो जाएगा हमारा, negative cos pi by three हो जाएगा, इक्वल टू हाफ, ठीक है, three plus cos two x plus two cos two x. और देखिए ये, ये माइनस अगर बाहर आ गया तो यहाँ तो सबसे पहले माइनस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये माइनस आप मल्टीप्लाई है तो माइनस बाहर आ गया तो माइनस हो जाएगा यहाँ पर। और कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू क्या होती है, कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू वन बाई टू होता है, ठीक है। तो टू टू कट गया हमारे पास, तो अब हमारे पास क्या बचा, half three plus cos two x minus cos two x, ठीक है, cos two x minus cos two x बच गया और ये, ये कट गया, हमारे पास क्या बचा, half into three equal to three by two equal to equal to three by two, sorry मतलब आर एच एस के बराबर हो गया, ठीक है, प्रूफ्ड।
प्रूव हो गया। मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों एक बार मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ एग्जाम्पल नंबर 29। तो क्या दिया हुआ है, cos square x plus cos square x plus pi by three plus cos square x minus pi by three equal to three by two के बराबर प्रूफ करना है हमें, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों ने एल एच एस को उतार लिया। एल एच एस को उतारने के बाद क्या किया हम लोगों ने, कॉस स्क्वायर एक्स के फॉर्म में सारा दिया हुआ। देखिए कॉस स्क्वायर एक्स, यहाँ पर एक्स क्या दिया हुआ, x plus pi by three, और यहाँ पर एक्स क्या है, x minus pi by three, मतलब तीनों सेम ही तरह से, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, इसको एक फॉर्मूले में तोड़ दिया, ठीक है। तो कॉस टू एक्स था equal to two cos square x minus one होता है, तो हमने कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकाल ली, cos two x plus one by two, इसी फॉर्म में हम लोगों ने इसे तोड़ दिया। तो कॉस स्क्वायर एक्स को क्या लिखा, cos two x plus one by two, इसको कॉस स्क्वायर था तो cos two x by x plus one by two plus cos, cos square है तो कॉस टू एक्स ये हो गया x minus pi by three plus one by two, ठीक है। हम लोगों ने फिर क्या किया, टू एलसीएम ले लिया, उसके बाद फिर वन को तीनों बार जोड़ दिया, वन टू थ्री, थ्री हम लोगों ने जोड़ लिया, फिर कॉस टू एक्स प्लस ये टू को मल्टीप्लाई कर दिया अंदर में, तो cos two x plus two pi by three plus cos two x minus two pi by three हो गया, ठीक है। उसके बाद हम लोगों को यहाँ पर कुछ दिख रहा है, ये cos, cos A plus cos B का फॉर्मूला लग, फॉर्म में दिख रहा है, ठीक है, cos A plus cos B के फॉर्म में दिख रहा है। तो हम लोगों ने क्या किया, इसे cos A plus cos B के फॉर्मूले में तोड़ दिया, ठीक है। तो cos A plus cos B का फॉर्मूला क्या है, देखिए cos A plus cos B का फॉर्मूला क्या होता है, two cos A plus B by two cos A minus B by two होता है, ठीक है। तो हम लोगों ने उस फॉर्म में इसे तोड़ दिया। यहाँ पर सबसे पहले हाफ कॉमन लिए तो अंदर में क्या बचा, three plus cos two x plus, ठीक है, उसके बाद इसे हम लोगों ने तोड़ दिया तो two cos A plus B by two into, ये मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है, into cos A minus B by two, ठीक है। इसको बाद इसे सॉल्व करने के बाद हम लोगों ने क्या देखा, हमारे पास क्या बचता है, half three plus cos two x plus two cos two x plus two x four x by two into cos two x two x cut गया तो two pi by three plus two pi by three four pi by three into two बचा, तो टू टू जब फोर कट गया तो हमारे पास क्या बचा, half three plus cos two x plus two cos two x into cos two pi by three, ठीक है, इतना बचा। आगे और सॉल्व होगा इसलिए हम लोगों ने इसे पीछे उतार लिया ताकि अच्छे से आपको समझ में आए, ठीक है। तो इतना हम लोगों ने निकाल लिया था, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, cos two pi by three को हम ऐसे लिख सकते हैं, cos pi minus pi by three, यहाँ पर सेम ही रहेगा, ठीक है, इधर cos pi minus pi by three लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर वापस उतार दिए half three plus cos two x plus two cos two x into, देखिए अब पाई से अगर हम किसी भी नंबर को माइनस करते हैं, ठीक है, पाई से अगर किसी भी नंबर को हम माइनस करते हैं तो सेकेंड क्वाड्रेंट में चला जाता है, ठीक है, सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएगा, ठीक है, और सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएगा और कोई भी नंबर को अगर हम पाई से माइनस करते हैं तो वापस वही रिटर्न करेगा, तो कॉस ही रिटर्न करेगा हमारे पास, लेकिन नेगेटिव में रिटर्न करेगा। क्यों? क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन पॉजिटिव होता है, कॉस नेगेटिव होता है। तो negative cos pi by three return किया और कॉस पाई बाई थ्री का वैल्यू क्या होता है, वन बाई टू, ठीक है। और ये माइनस बाहर आ गया तो यहाँ माइनस हो गया, half three plus cos two x minus two cos two x into cos pi by three की वैल्यू हाफ हो गई, मतलब जो होता है फिर टू टू कट गया, तो हमारे पास क्या बचा, half three plus cos two x minus cos two x, तो cos two x two x cut गया, तो क्या बचा, half into three equal to three by two, equal to three by two हो गया। और ये हमारे आर एच एस का बराबर है तो प्रूफ हो गया, ठीक है। तो अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, ख़राब लगा तो डिसलाइक करें, और कोई video चाहिए तो comment कर दें।